गाइस, UK अगर आपको मूव होना है और अगर आपके पास में अच्छी स्किल्स हैं, आपके पास में कुछ ऐसी नॉलेज है या डिग्री है जहां पे आप अपने आपको एक लीडर या as a potential लीडर प्रूफ कर सकते हूँ, तो आपके लिए एक बहुत ही अच्छा वीजा है ज आपको वो रूट नहीं, बलकि ये रूट के लिए भी आपको सोचना चाहिए, इस रूट का नाम है Global Talent Visa, तो आज इस वीडियो में हम डेटेल में बात करेंगे, क्या है ये वीजा, क्या eligibility criteria है, आपको कैसे इसके लिए apply करना पड़ेगा, कितनी charges लगेंगे and all the information would be there in the video, तो आपको चैनल को सब्सक्राइब नी किया है, तो प्रीज दू सब्क्राइब एंड चलो सब्सक्राइब आज करते हैं जैसे कि वे बताया Global Talent Visa एक थोड़ा सा युनीक वीजा है, क्योंकि यहां की Government क्या चाहती है, कि all over the world, जिनके पास में भी लोगों के पास में अच्छा टा और क्योंकि अभी हां पे इंफलेशन काफी ज्यादा आ गया था तो वो लोग हर एक छीज को ध्यान में रखते हुए Global Talent Visa को बहुत ज्यादा फोकस कर रहे हैं, तो यह जो वीजा है, यह इसलिए डिजाइन किया गया है, कि जो भी highly skilled लोग है, वो इसी country में अगर वो लोग ह या arts and culture, अगर आप इन काटेगरी के अंदर leader या potential leader हो, तो आप इस वीजा के लिए eligible हो सकते हो, अब अगर मैं eligibility की बात करूँ, तो eligibility कुछ नहीं है, आप 18 years plus होने चाहिए, आपके पास में master's degree होने चाहिए, आपके पास में professional qualification होने चाहिए, अब जो सबसे important चीज है Global Talent Visa में वो ये है कि आपको एक अपना proof करना होता है, कि आपके पास में ये कैसा जो भी आप expertise शो कर रहे हो, वो कैसे आप proof करोगे, तो इसके लिए आपको एक जो endorsement body है, उनसे endorsement लेना पड़ता है, अब ये क्या होता है, ये कुछ नहीं होता है, ये बस एक document kind of endorsement होता है, जो कि य आपके पास में जो आप experience बोल रहे हो, for example, अगर आप बोल रहे हो कि आप technology में as a leader हो, या आपने किसी research में या किसी चीज में आपने वहाँ पे काम किया हुआ है, तो वो चीज वो प्रूव करते हैं कि हाँ भई, whatever you are saying is right, and हम आपको ये endorsement letter दे रहे हैं, जिसमें ये प्रू endorsement bodies हैं, और इनी endorsement bodies के through आपको हमेशा apply करना होता है, UK government की website पे पूरा एक form होता है, जिसके through आप उनको reach out कर सकते हो, और फिर उनकी सबकी basic requirements होती हैं, जैसे कि आपको उनको अपने resume करना है, अपने references submit करना होते हैं, cover letter बहुत अच्छा से लिखके, कि क्यों आप endorsement में apply कर and all that, यह आपको basic सी information होती है, जो उनको provide करने होती है, फिर वो आपकी सारी information लेके, अपनी research के through अपना हैं, endorsement letter आपको provide करते हैं, तो यह एक बहुत ही बड़ा step है, इस पूरे global talent visa में, अगर आपके पास endorsement letter आगया, that means बस आप visa apply करोगे, अपने सारे documents submit करके, with your endorsement letter, तो आ आपको यह ग्लोबल talent visa मिल जाएगा, अब यहां पर सबसे बड़ा ट्विस्टी है, कि ऐसा कुछ नहीं है, कि आपके पास में कोई company है, जो कि आपको sponsorship letter दे रही है, या फिर आपको तब आप जहा के मतलब यह चीज आप apply कर सकते हो, इस visa को, ऐसा कुछ नहीं है, यहां पर आपको endorsement मिल गया, आप free हो, आप जाके visa apply कर सकते हो, और आपको वीजा असानी से UK government से मिल सकते है, अभी आपके पास even कोई job भी ना हो, तो भी आपको यह visa अराम से मिल जाएगा, आपको जब visa आजाएगा, तब आप jobs के लिए apply कर सकते हो, या आपको जब visa का process start हो चुका ह तब आप visa या jobs के लिए यहाप पर apply कर सकते हो, उसके बाद जैसे कि आपको endorsement मिल के अपने visa के लिए apply कर दिया, वीजा अप्लिकेशन के लिए भी आपको simple documents अपने सारे जैसे आप normal visa के लिए submit करते हो, वो सब submit करोगे, आपका visa आजाता है, बट जब आप visa के लिए apply करते ह यह आपको हमेश्या UK government की website पर चेक करना चाहिए, यह आपको two parts में देने पड़ेंगे, around 524 एक टाइम पे और 196 एक टाइम पे आपको submit करने पड़ेंगे, इसके साथ साथ जो IHS का चार्ज है वो आपको अलग लेगेगा, तो आपका मान लीजे आप यह 5 यह के लिए apply कर रह तो आपके पास में आपको same amount जो आपका लग रहा है, वो amount उनका भी लगेगा, तो यह तो हो गई बात कि आपको अगर वीजा मिल जाता है, endorsement body से आपको endorsement मिल गई, आपको वीजा मिल गया, आपको कितना खर्चा हुआ, so कुछ चीजे जान लेते हैं इस वीजा के बारे मे before you apply, और मैं अब कुछ ऐसे भी points बताऊंगी, जो कि आपको ध्यान में रखने चाहिए, जब आप इस वीजा के लिए अपलाए कर रहे हूँ, सबसे पहले अगर मैं benefits की बात करूँ, तो यह वीजा, जैसे कि मैंने बोला, आप family को यहां पे लेकर आ सकते हूँ, आपके dependence यहां पे आ सकते हैं, और आप अपनी family को यहां पे settle कर सकते हूँ, प्लस अगर आप 5 years प्लस यहां पे रह लेते हूँ, तो आपके पास में indefinite leave to remain, जो कि यहां का PR होता है, आपको वो भी मिल सकता है, और आप अपने permanent route settlement में भी इस वीजा के थूँ, यहां पे UK में आ सकते अब एक बहुत important सी चीज वो यह है, कि आपको किसी भी job offer की जूरत नहीं है, तो यह बहुत बड़ा benefit है, क्योंकि अगर हम skilled worker visa की बात करें, या किसी और visa type की बात करें, तो आपको यहां पे, अगर आप work visa पे आ रहे हो, तो आपको यहां पे job offer लेना जरूरी होता है, और ए visa थोड़ा सा unique है, इसमें बहुत rigorous documentation आपको provide करना पड़ेगा, तो जो भी आप information लिख रहे हो, make sure कि वो सही information हो, आपने अगर वो research करी है, क्योंकि हो सकता है, आपका at any point आपका interview भी हो सकता है, तो अगर वहां पे आपने गलत information प्रोवाइड करी, तो आप पकड़े जा सकते अगर आपने कोई भी गलत document प्रोवाइड कर दिया, just for the sake of providing the information, वहां पे भी आपका visa तुरंध रिजेक्ट हो सकता है, अभी कुछ stats की बात करें, तो recent में global talent visa में जितने लोगों ने apply किया था, सबसे ज़्यादा failure, जो उसका reason दिया गया था, वो था documentation, तो ये एक बहुत important जो कि आपको ध्यान रखनी है, अब आपको दूसरी एक बहुत important चीज है कि आपको लोगों से help लेने में शर्माना नहीं है और लोगों से help लेनी है, आप बहुत ही experience लोग होगे, especially जब आप इस visa के लिए apply कर रहे हो, but हमेशा try करिए कि आपको कुछ ऐसे forums या कुछ ऐसी communities यहाँ पर बन गई हैं, जो कि Global Talent Visa के लोग हैं, तो make sure कि आप जब अपने letter submit कर रहे हो, endorsement body को, या आप उनको reach out कर रहे हो, या आप एपनी application फिलन कर रहे हो, कि आपके पास में अगर कोई mentor होता है, जिसको already यह visa मिल चुका है, अगर वो आपकी help करने को थियार हो जाते हैं, तो यह आपके लिए बहुत easy हो जाएगा, हम खुद अपने एक subscriber को जानते हैं, जिन्नोंने हमसे letter अपना review कराया था, उसके बाद में हमने उन्हें किसी और से connect किया था, क्योंकि उनका Global Talent Visa आ गया था, तो अब आप भी खुद से ऐसे research करिए, ऐसे logo को find out करिए, ताकि आपक प्रेक्शन है, वो ना हो और आपको यह visa easily मिल जाए, जैसे कि मैंने बोला, visa बहुत simple है, आपको बस आपकी eligibility, अगर आप वो endorsement body ने आपको दे दी, तो आपको यह easily मिल जाएगा, but क्योंकि यह different and unique visa है, make sure कि आप बहुत ध्यान से इसको यह document submit कर रहे हो, और बहुत ध्यान स इसका आगे से अपना step-by-step process सही से पूरा follow करो, and guys, अगर आपका कोई भी question है, आप हमसे one-to-one session book कर सकते हो, link आपको description में मिल जाएगा, आप Instagram पर हमसे connect कर सकते हो, हम try करते हैं, लोगों को ऐसे connect करके, और easily उनकी life कर देना, ताकि अगर आप visa apply करना चाहते हो, तो हमारे ल और एमारे लाओाए समय खिजू около 5th इसक और आपए समय कoca है, झाले कर एसका अगर आपना में हमसे वी खूराए आप सासे अपना आपके, रवारा, प्यवारे आपका कर लेंगों कर सकते हैं, थमने कर लिग से भी कर राभात आप्वारी जबसे बागों कि आपका थूरा